हेलो दोस्तों मैं हूँ अभिशेक और गैजस्ट यूज के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागित करता हूँ आज इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे आप लोगों के डाउट जो कि Realme XT के बारे में हो सकते हैं या पर Redmi Note 8 Pro के बारे में हो सकते हैं ये दोनों ही फोन अनाउंस हो चुके हैं कुछ फोन के आपने अन्बॉक्सिंग भी देख लिए होगी आज हम इस वीडियो के अंदर क्लियर करने वाले आपकी सारी क्वेरिस यानि कि दोनों फोन की क्या प्राइस होने वाली है किस तारीक कोई दोनों फोन लाउंच होने वाले है और कौन सा फोन किस नामले में अच्छा है तो चलिए शुरुबात करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले बात करते हैं प्राइस और प्राइस यहाँ पे Redmi Note 8 Pro की शुरू हो जाएगी 14,000 से जबके Realme XT शुरू होगा 16,000 से और यहाँ पे Realme XT जादा क्यों है यह भी आपको आगे पता चलने वाला है तो सबसे पहले बात करते हैं डिजाइन की दोनों ही ग्लास बैक वाले फोन हैं यानि की दोनों ही फोन्स में आपको Gorilla Glass 5 मिल जाएगा इस बार और front में भी आपको Gorilla Glass 5 मिलेगा यानि की protection में कोई कमी नहीं है दोन नहीं पोन्स में लेकिन form factor में कुछ अलग बाते हैं जैसे की Redmi Note 8 Pro 199 ग्राम का है अल्मूस्ट 200 ग्राम का पोन है थोड़ा सा हेवी है compared to Realme XT जो की 183 ग्राम पे आपको मिल जाएगा साथ इसाथ thickness में Redmi Note 8 Pro 8.7 mm की thickness के साथ आएगा जबके Realme XT 8.55 mm की thickness के साथ आएगा तो form factor Realme XT का थोड़ा सा light रहेगा डिस्पले की बात करें तो यहाँ पे दोनों में ही आपको बढ़िया quality के डिस्पले मिलेंगे लेकिन थोड़ा सा premium display मिलेगा आपको Realme XT में जो की AMOLED डिस्पले है और 6.4 इंच का FHD Plus resolution के साथ आएगा Gorilla Glass 5 का protection मिलेगा जैसे मैंने आपको पहले बताया और साथ इसाथ GT5 डिस्पले के साथ आएगा Redmi Note 8 Pro भी जिसके अंदर आपको FHD Plus resolution मिल जाएगा लेकिन वो एक IPS LCD डिस्पले रहेगा तो डिस्पले के साथ से यहाँ पर Realme XT बहतर आ जाता है प्रोसेसर की बात करों दोस्तों तो यहाँ पर MediaTek का G90T जो की Gaming Centric प्रोसेसर है वो आपको Redmi Note 8 Pro में मिल जाएगा और वो भी सफ्ते दावों में यानि की Gaming के साथ से Redmi Note 8 Pro जादा बहतर प्रोसेसर करेगा और यहाँ पर हमने device test करके भी देखा है यानि की जो प्रोटाइप device है जो इस प्रोसेसर के साथ है वो हमने चेक करके देखा है अगर हम बात करें Realme XT की तो वहाँ पर थोड़ा सा disappointment है क्योंकि वहाँ पर प्रोसेसर है जो की 730G हो सकता था लेकिन वहाँ पर Snapdragon 712 मिलेगा आपको तो performance में वहाँ पर इतनी ज़्यादा अच्छी performance आपको gaming की नहीं मिलने वाली है लेकिन यहाँ पर बहतर प्रोसेसर आपको Redmi Note 8 Pro में मिल जाएगा कैमरा की बात करें दोस्तों तो दौनों में ही आपको 64MP का कैमरा है जो की latest Samsung का sensor है तो यहाँ पर दौनों में ही आपको 4 कैमरास मिलेंगे 64MP वाला same camera मिलेगा लेकिन जो camera के results है वो हमने अभी नहीं देखें उसके लिए मैं recommend करूँगा कि रोहिज भाई ने एक comparison वीडियो किया है जिसमें दौनों camera का comparison नहीं किया है वो आप जाके जरूर देख ले ना description में आपको link मिल जाएगा अगर specification की बात करें तो दौनों में same camera है और दौनों में ही आपको wide angle camera मिल रहा है दौनों में ही आपको macro camera मिल रहा है और दौनों में ही आपको 2MP का depth sensor भी मिल रहा है Selfie camera की specification की बताओं तो यहाँ पे आपको 20MP का front camera मिल रहा है Redmi Note 8 Pro में जबकि 16MP का front camera मिल रहा है Realme XT में और selfie camera का comparison भी यहाँ पर रोहिस भाई की वीडियो में बहुत अच्छे से है तो आप जाके देख लीजे वहाँ पर कि किस तरह की clarity मिलने वाली है आपको front camera से दौनों फून्स में बैटरी की बात करूं दोस्तों तो यहाँ बड़ी बैटरी आपको मिल रही है Redmi Note 8 Pro में 4500 mAh की और 4000 mAh की बैटरी मिल रही है Realme XT में Fast charging दौनों में मिल रही है और Fast charger भी दौनों में मिलेगा जबकि 18W का Fast charger मिलेगा आपको Redmi Note 8 Pro में जबकि 20W का Fast charger मिलेगा यहाँ पे Realme XT में Connectivity के साब से देखा जाए तो Type-C का port आपको दौनों फोन मिल रहा है जो कि एक अच्छी बात है जिससे आप Fast charging और Fast heat transfer कर सकते हैं लेकिन Connectivity में compromise किया गया है Redmi Note 8 Pro में क्योंकि वहाँ पे आपको Hybrid SIM tray slot मिल रही है जबकि Realme XT में आपको dedicated slot मिल रहा है और Connectivity में हमेशा देखा गया है कि Realme थोड़ा सा बहतर रहता है compared to Redmi phones क्योंकि वहाँ पे full-size SIM tray ज़्यादातर phones में मिल जाती है launch के साब से देखा जाए तो यहाँ पे Realme थोड़ा Fast है और September end तक आपको Realme XT मिल जाएगा जबकि Redmi के case में launch होगा वो phone October के end में यानि की almost 2 महीने बाद अब देखा जाए तो September का महीना शुरू हो चुका है और Realme XT पहले आजाएगा और उसका फाइदा definitely Realme XT को मिलने वाला है तो दोस्तों यह था हमारा एक quick comparison दौनों ही devices की specification और आपकी queries को answer करना जिससे आपको पता चल गया होगा कि कौन सा phone आपके लिए बेतर है यहाँ पे हमने हर section में scoring किये जिससे आपको idea लग जाएगा कि कौन से phone का ज़ादा score है और कौन सा phone आपके लिए ज़ादा बेतर है उसका भी आपको पता चल जाएगा तो ऐसे में wait कीजे इन दौनों फोन्स के आने का इनका एक detailed comparison हम बनाएंगे जैसे ये फोन launch हो जाएंगे और हमें मिल जाएंगे फिलाल इस वीडियो में तना ही अगर आपको वीडियो चलगा है तो like बटन दबाईए और इस तरह के और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए बहुत बहुत शुक्रिया जैहिन वन्ने मातरम